प्रग्या और अभी के बीच की धरार बनी वैठी है तब ही तो जब प्रग्या ने शादी करुकाने की कोशिश की तो आलिया ले आई वो प्रूफ जिसके चलते अभी इस शादी से इंकार नहीं कर पाएगा जहां प्रग्या ने कहा कि अभी अभी भी तक मेरा ही पती है तो आलिया ले आई वो डिवास पेपर जो 15 साल पहले गुसे में प्रग्या और अभी ने साइन किये थे जिसके चलते प्रग्या का दिल तूड़ गया और इसके बाद जब उसने अभी से ये बात कही तो अभी ने भी इस बात को मानने से इंकार कर दिया कि वो ये शादी नहीं तोड़ेगा जिसके बाद प्रग्या का दिल तो हो गया चकना चूर और इसके बाद प्रग्या की आंखो से बहने लगे आसू और इसी के साथ कहानी में आएगा टुइस जहां प्रग्या को एक बर फिर महरा हाउस से बाहर निकाला जाएगा और अभी कि शादी को तो नहीं करेगा लेकिन प्रग्या और अभी एक बर फिर अलग होने वाले हैं आल्या के इस प्लान के चलते लेकिन अब देखना यह है कि कैसे रिया अपने माबाप को मिलाएगी क्योंकि उसे अपना रनबीर जो चाहिए क्योंकि प्राची की शर्ती ही है कि सब्सक्राइब जरू कर लिजे हमारा चानल